हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं वैदिक साहित्य के बारे में, ठीक है। आपकी हमारी पहली क्लास है, इसका आप सभी का स्वागत है। वैदिक साहित्य के बारे में हम विस्तार पूर्वक जानेंगे क्या क्या चीज़ें होती हैं, कैसे क्या नहीं, ठीक है। वैदिक साहित्य से पहले आपको संस्कृत के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको जानना क्या ज़रूरी है कि यार ये कहाँ से आया, ठीक है। तो जो संस्कृत साहित्य है ना, संस्कृत साहित्य को दो भागों में बांटा गया है, किसमें, एक वैदिक में, एक लौकिक में। वैदिक में कौन कौन सी चीज़ें आ जाती है? वैदिक में आ जाते हैं वेद, पुराण, ठीक है, जो उस समय सॉरी वैसे संस्कृत वैदिक साहित्य जो होते हैं उसमें पुरानी चीज़ आती है, ठीक है। जैसे हो गया संहिता, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद, ठीक है, वेदांग हो गया, सूक्त ग्रंथ हो गया, जो पुरानी चीज़ें हैं वो आ जाते हैं वैदिक चीज़ें में। और जो लौकिक है ना, उसमें जैसे आजकल के जो सारे चीज़ ग्रंथ चल रहे हैं, रामायण, महाभारत, पुराण, ठीक है, ये सब क्या हो जाते हैं, लौकिक में आ जाते हैं। ऐतिहासिक महाकाव्य हो गया, गीत काव्य, रूपक, उपक, जो अभी है पाठ बहुत सारे अब तो प्रकार भी आने लगे हैं, ठीक है। तो इस चीज़ का डिफरेंस आपको जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। संस्कृत साहित्य को दो भागों में बांटा गया है, पहला वैदिक साहित्य, दूसरा लौकिक साहित्य, ठीक है। तो वैदिक साहित्य में आपको आ जाता है, वैदिक साहित्य को चार भागों में से बांटा गया, ठीक है, संहिता, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद, ठीक है। वेदांग जो है इन इन्हीं के चीज़ों के बारे में जो चार ऊपर हैं, इन्हीं की चीज़ों के बारे में अच्छे ढंग से बताता है, ठीक है। सूत्र ग्रंथ फिर है बहुत सारी चीज़ें बड़ी बड़ी होती जाती हैं, फैलती जाती हैं, उसको मतलब समझाने के लिए बनाया गया। मेन तो वही चार हैं, फिर उनको समझाने के लिए बहुत सारी चीज़ें आ गई। इसी तरह लौकिक में रामायण है, महाभारत है, पुराण है। अब इन्हीं महाभारत और रामायण पुराण से लेके बहुत सारी चीज़ें ग्रंथ लिख दिए गए, जिसमें गद्य पद्य आ गए, ऐतिहासिक काव्य भी आ गए, गीति काव्य रूपक में बदल गए, ठीक है। ये सारी चीज़ें क्या हो गया, बढ़ती चली गई और आज तक चलती आ रही हैं। अब हम आज बात करने वाले हैं, और यह थोड़ा अगर संस्कृत साहित्य काव्य के भी बारे में बात कर लेते हैं, जैसे लौकिक वाले हैं तो वो भी दृश्य काव्य में आ जाता है, ठीक है। दो संस्कृत साहित्य जो काव्य है, संस्कृत साहित्य काव्य, उसको दो भागों में बांटा जाता है, एक दृश्य काव्य और श्रव्य काव्य। दृश्य यानी कि जो आप देखते हैं, देख के अनुकरण करते हैं, जैसे नाटक वाटक, उसमें क्या जाते हैं, रूपक आ जाते हैं और उपरूपक आ जाते हैं। रूपक कितने होते हैं, दस होते हैं, इसके बारे में हम आगे बात करेंगे प्रकार के बारे में। उपरूपक कितने होते हैं, अठारह होते हैं, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। श्रव्य काव्य की बात करें, जो दूसरा भाग है श्रव्य में क्या आता है, गद्य पद्य चंपू। गद्य यानी कि जो प्रोज होता है, जो लिखा होता है, जिसमें कथा और आख्यायिका जाती है। पद्य जो होता है पोएट्री होता है, जिसमें महाकाव्य और खंडकाव्य भी आ जाते हैं। और एक होता है चंपू काव्य, ठीक है। इसके भी बहुत सारे पार्ट है जो आगे हम बात करेंगे, लौकिक की बात करेंगे। तो आज जो हम शुरू करने वाले हैं पहली क्लास वो है आप सभी की वैदिक की क्लास। वैदिक की क्लास में आपको वेद में देखो, हमने क्लास जैसे कि आपने देखा होगा सिलेबस वाली वीडियो में, तो सिलेबस वाले वीडियो में हमने क्या बताया था कि आपको जो है हम नोट्स की तरह बताएंगे, आपको बुक हंड्रेड परसेंट पढ़ना है, ठीक है। जो मेन मेन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो तो हम लेके आ रहे हैं, परंतु आपको बुक हंड्रेड परसेंट पढ़ना है, जिससे आपको हमेशा के लिए याद हो जाए। ये सारी चीज़ें आपको बुक में ही मिल जाएंगी। संस्कृत साहित्य का इतिहास आपके पास होगा, वहाँ से आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। ये तो आपको नॉर्मल लिख के आप बुक पढ़ के आ रहे हैं तब ये देख रहे हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाएगा और हमेशा के लिए याद हो जाएगा। वैदिक साहित्य में आपको क्या क्या चीज़ें पढ़नी है वो हम बात कर लेते हैं, ठीक है। चाहे डी यू के हो या जे एन यू के हो, सिलेबस लगभग सेम ही होता है। यहाँ पे वेद का सामान्य परिचय हो गया, जो चारों वेद हो गए, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, अथर्ववेद, ठीक है।
और कालक्रम हो गया इनका, संहिता ब्राह्मण आरण्यक उपनिषद हो गए, यहाँ पे आपको पाश्चात्य विद्वान उद्वान हो गए, यहाँ पे सूक्त को आपको पढ़ना है। और कुछ यहाँ पे चीज़ें जो गई दी गई है, पंच महायज्ञ हो गया, दस पौर्णमास का सामान्य परिचय, उपनिषदों का परिचय आपको पढ़ना है, यहाँ पे कुछ पर्टिकुलर दिया गया है इसके कंठ आदि को। वैष्णव धर्म, शैव धर्म, शाक्त आगम, ये सारे धर्म के बारे में आपको पढ़ना है, वास्तुकला भी पढ़नी है, वेदों के अंग का परिचय पढ़ना है, ठीक है। तो ये चीज़ें हम सारा इसमें हम बात करेंगे, हालाँकि पूरे वैदिक की बात कर रहे हैं, ठीक है, वैदिक की ये तो आज हम जो बात करने वाले हैं वो सिर्फ वेद के बारे में बात करेंगे कि वेद, सॉरी वेद में जैसे चार वेद हो गए, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, ठीक है, ठीक है, संहिता, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद, ये जो सारी चीज़ें आ रही हैं टॉपिक आखिर हम पढ़ क्यों रहे हैं, इसमें क्या क्या चीज़ें आ रही हैं और आगे क्या क्या चीज़ें हमें इंपॉर्टेंट होंगी, आगे क्या क्या चीज़ें काम आएंगी, वो सारी चीज़ें हम आज जानने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे हम बात करते हैं वैदिक साहित्य में कि वेद, वेद आखिर है क्या, ठीक है। तो वेद का जो अर्थ होता है वो होता है ज्ञान। वेद धातु ज्ञ प्रत्यय लगा के बना हुआ है ये, इसका अर्थ होता है ज्ञान, ठीक है। यहाँ पे कुछ पॉइंट लिखे गए हैं जिसके माध्यम से हमें आपको समझाना है। पीपीटी मैं नहीं बना पाया हूँ, जो नोट्स बने थे उसी को सीधे उठा के लाया हूँ। हालांकि स्पष्ट रूप से आप लोगों को दिख रहा होगा, समझने में भी आसानी हो रही होगी, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर कोई दिक्कत होती है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। अगर बहुत ज़्यादा कुछ पर्सनल चीज़ें पूछनी हैं तो आपका हमारे इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से पूछ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दिया गया है, जुड़ जाइएगा, वहाँ पर भी आपको ये सारी वीडियो और अन्य जो नोट्स वोट्स के बारे में आपको वहाँ पर पता चलता रहेगा। Sanskrit XYZ चैनल का भी नाम है और टेलीग्राम चैनल का भी नाम है, ठीक है। यहाँ पे जो पहला पॉइंट है, ज्ञानार्थक विद धातु से निष्पन्न वेद, ठीक है, किससे है? विद धातु से निष्पन्न हुआ है, ठीक है, जिसका अर्थ क्या है? ज्ञान है, ज्ञान ही है, इसका अर्थ क्या है? ज्ञान है। यह ज्ञान समस्त आध्यात्मिक और लौकिक ज्ञान के स्रोत या आधार के रूप में है। जो यहाँ पे लौकिक जगत है, जो अभी जो स्थावर जगत दिखाई दे रहा है, समस्त संसार है, सृष्टि है, पृथ्वी है, उसमें जो अभी जो चीज़ें दिखाई दे रही है ज्ञान के रूप में, उन सबको क्या कहा सकता जा सकता है? वेद कहा जा सकता है। जो हम बोल रहे हैं ये भी हम एक तरह से कह सकते हैं कि वेदों का अध्ययन कर रहे हैं, पाठों का अध्ययन कर रहे हैं, ठीक है। और जब इसके अंदर जब घुसने जाते हैं तब हम इसके प्रकारों के बारे में पढ़ने लगते हैं कि अच्छा ये है नाटक है, ये गद्य है, ये पद्य है, ठीक है। अभी जो सारी चीज़ें हैं समाज में, कोई कुछ बोल रहा है, अच्छे वाक्य बोल रहा है, पौराणिक कुछ चीज़ें बोल रहा है, तो वो सारा चीज़ किस में आ जाएगा? वेद में आ जाएगा। यानी कि किस में आ जाएगा? ज्ञान आ जाएगा। किताब हो गया, बुक हो गया, आप कुछ लिख रहे हैं, विचार लिख रहे हैं, ये सारा चीज़ किस में आ जाएगा? वेद में आ जाएगा। तो वेद का जो अगर कोई पूछे आपसे कि वेद क्या है तो आप क्या बताएंगे? हाँ हाँ, यही बताएंगे कि वेद क्या है, ज्ञान। इसका अर्थ क्या होता है? ज्ञान होता है। यह विद और घ प्रत्यय लगकर बना हुआ है, ठीक है। इसका अर्थ क्या होता है? ज्ञान। वेद परम प्रमाण अर्थात आगम में उत्कृष्ट है, ठीक है। मीमांसकों ने कहा है कि प्रत्यक्ष और अनुमान से हम जिस उपाय का ज्ञान को नहीं पा सकते उसे वेद बता सकता है।
अर्थात वेद ज्ञान के समस्त उपायों में श्रेष्ठ है। कहने का मतलब ये हुआ कि यार जो कुछ चीज़ें हम मान लीजिए कुछ हम चीज़ें हमें समझने में आसान लगती हैं परंतु समझ नहीं पाते कि ये चीज़ें क्या हैं, तो कहा जा रहा है कि जो चीज़ें हम नहीं समझ पा रहे हैं उनका अध्ययन कैसे किया जाए, कैसे समझा जाए। तो क्वेश्चन तो उठेगा कि यार यार कोई चीज़ हमें समझ नहीं आ रही है और उसको समझने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा। तो वही बता जा रहा है कि जो पुराने लोग थे, पुराने ऋषि थे, मीमांसक थे, उन लोगों को बता रहे हैं कि जो हमें प्रत्यक्ष अनुमान, ठीक है, प्रत्यक्ष अनुमान के तौर पे हमें जो सारी चीज़ें मिलने वाली हैं ना, वो किससे मिलेंगे? वेद से मिलेंगी। अगर अभी कोई चीज़ समझ नहीं आ रहा तो आप बुक पढ़िए, वेद पढ़िए, उसमें आपको लिखा होगा। वेद का आजकल पर्टिकुलर चीज़ तो लगता है कि वेद पढ़ते होंगे। वेद देखो, वेद चीज़ें अलग होती हैं, ठीक है। वेदों में भी कई लोगों को अधिकतर पता ही नहीं कि संस्कृत में भी बहुत सारी वैरायटियाँ होती है। लोग सोचते हैं कि बस दो ही तरीके के हैं कि वैदिक बोल दिए तो वेद ही पढ़ रहा होगा, ठीक है, या फिर लौकिक बोल दिया तो लौकिक में नाटक। अरे ऐसा नहीं है, वेद में भी कई सारी वैरायटियाँ हैं, लौकिक में भी बहुत सारी वैरायटियाँ हैं, आपको ढूंढते ढूंढते थक थक जाएँगे, ठीक है। तो ये वही बोला जा रहा है कि अगर कोई भी चीज़ समझ में नहीं आ रही तो उसका जो गुण छुपा हुआ है, उसका जो भाग छुपा हुआ है, जानने का जो लालसा आपके मन में उत्पन्न हो रही है, उसको जानेंगे कैसे? उसको जानने के लिए आपको क्या पढ़ना पड़ेगा? वेद पढ़ना पड़ेगा। वेद में कोई भी ऐसा चीज़ नहीं है जो चीज़ नहीं बताई गई हो। संसार में जितनी भी सारी चीज़ें हैं, चाहे वो दुख हो, सुख हो, किसी का कारण का निवारण हो, सारी चीज़ें किसमें बताई गई हैं? वेद में बताई गई है, ठीक है। हाँ, तो ये देखो यहाँ पे बताया गया है कि जिस उपायों का या ज्ञान को हम नहीं पा सकते, यानी कि जो हम पढ़ के भी मान लीजिए कुछ कर रहे हैं, जितना हम ज्ञान नहीं पा सकते उतना देख, मान लीजिए अभी जो मैं बता रहा हूँ ये आप सुनेंगे, पढ़ेंगे, भूल जाएँगे, परंतु अगर ये देखने के बाद आप बुक पढ़ लेते हैं तो बुक पढ़ लेते हैं तो हमेशा के लिए आपको स्मरण हो जाएगा। वही चीज़ यहाँ पे बताया जा रहा है कि ज्ञान को नहीं पा सकते उसे वेद बता सकता है, ठीक है। यानी कि जो चीज़ें समस्त रूप से, मतलब थोड़ी थोड़ी चीज़ें तो आपको पता होंगी, परंतु उसका जो आपकी जिज्ञासा उत्पन्न हो रही है, क्वेश्चन उत्पन्न हो रहा है, उसका निवारण कैसे हो सकता है? वेद के द्वारा ही हो सकता है। वेद से वह ज्ञान मिलता है जिसे प्राप्त करने के लिए अन्य कोई साधन इस जगत में नहीं है, ठीक है। यानी कि जो बुकें हैं, किताबें हैं, जो चीज़ें अच्छी चीज़ें लिखी गई हैं वेदों में, ठीक है, वेदों के बारे में अच्छे से जैसे जैसे आप संहिता, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद पढ़ते जाएंगे ना, तो आपको सीधे सीधे समझ में आ जाएगा, ठीक है। अभी आप सुनते जाइए, कोई दिक्कत नहीं है, आपको याद हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ें वैसे भी पेपर में पूछी नहीं जाती है, सामान्य परिचय के लिए आपको देखो, आपको अब अच्छे से पढ़ाना है तो अच्छे से ही पढ़ाते हैं ना, कोई दिक्कत नहीं, सारी चीज़ें ए टू जेड आपको पढ़ाई जाएंगी। प्राचीन परंपरा में वेद के अंतर्गत मंत्र और ब्राह्मण दोनों भाग निहित थे, ठीक है। प्राचीन जो परंपरा थी उसमें वेद के अंतर्गत जो था वो मंत्र और ब्राह्मण भाग, यानी कि जो मंत्र वंत्र होते थे और ब्राह्मण, और ब्राह्मण का मतलब ये नहीं जो कास्ट वाले होते हैं, यहाँ पे ये नहीं है कि जो लोग समझ रहे होंगे, ब्राह्मण यहाँ पे ब्राह्मण का मतलब है कि जैसे देखो चार वेद है ना, तो उन सभी को अच्छे ढंग से सरलता से पढ़ने के लिए ना, जो बाद में व्याख्याकार बने, व्याख्या व्याख्या चीज़ें बनाए गए, उन सभी को संहिता ब्राह्मण आरण्यक उपनिषद का नाम दे दिया गया, ठीक है। और वहाँ पे आपका वेदांग भी आ जाएगा। हाँ, तो ब्राह्मण और वो जो ऋषि उषि होते थे ना, जो उन लोगों को आगे ले गए, जैसे ऋग्वेद को आगे ले गए, कुछ ऋषि जो हो गए, क्या कहते हैं, इन सबको, अन्य जो वेद हैं उन सबको आगे ले गए, उन सभी का मिला उला के जो सारी चीज़ें होती हैं ना, वो चीज़ें ब्राह्मण में निहित है। ब्राह्मण को भी हम आगे डिफाइन करेंगे पूरे इस टॉपिक को भी, ठीक है। अभी बस सामान्य सा परिचय बता रहे हैं, वो सुनते जाइए, बहुत इंपॉर्टेंट है। इन्हीं में से एक एक नंबर के क्वेश्चन बनते हैं। मंत्र देखो यहाँ पे जो मैंने रेड लाइन किया गया, मतलब अंडरलाइन किया गया कि मंत्र ब्राह्मण योर वेदा नाम ध्येयम, ठीक है, कि यहाँ इसमें क्या है कि मंत्र और ब्राह्मण दोनों वेद में आते थे। मंत्र उसे कहते हैं जिसका उच्चारण करके यज्ञ याज्ञों का अनुष्ठान किया जाता है। यहाँ पे एक नंबर का क्वेश्चन बन सकता है, मंत्र किसको कहते हैं, तो आप क्या कहते हैं वहाँ पे यज्ञ अनुष्ठान, वहाँ पे तो आपके चार विकल्प होंगे छोटे छोटे, तो इसीलिए आपको थ्योरी पढ़नी बहुत जरूरी है, इसीलिए बोला हूँ कि बुक पढ़ना बहुत जरूरी है, ठीक है। मंत्र उसे कहते हैं जिसका उच्चारण करके यज्ञ याज्ञों यागों का अनुष्ठान किया जाता है, ठीक है। मंत्र जैसे आप यज्ञ आपके घर में पूजा वूजा होती होती है, आप मंत्र पढ़ते हैं, उन्हीं से तो उन्हीं को क्या कहते हैं, मंत्र कहते हैं, ठीक है, जो यज्ञ के लिए या फिर किसी अनुष्ठान अनुष्ठान के लिए प्रयोग किए जाते हैं। यज्ञ में भाग लेने वाले देवताओं की स्तुति की जाती है। और उन मंत्रों में क्या होता है कि आप यज्ञ में जो भाग लेने वाले हैं, जिसकी कामना, जैसे कोई आ, किसी देवता को मानता है तो उनका मंत्र पढ़ता है, हनुमान को मानते हैं तो हनुमान चालीसा पढ़ते हैं, दुर्गा माता को मानते हैं तो दुर्गा चालीसा पढ़ते हैं। यानी कि जो कार्य जिसके लिए किया जा रहा है उसी मंत्र में, उन मंत्रों में उन्हीं की स्तुति होती थी, ठीक है। अगर आप सूर्य भगवान की पूजा कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको सूर्य की ही स्तुति का मंत्र आपको पढ़ना चाहिए, ठीक है, जिससे आपको कार्य में किसी तरह के विघ्न ना हो। रात्रि आप सोने जा रहे हैं तो रात्रि देवता को आपको, ठीक है, भोजन खाने जा रहे हैं तो भोजन देवता को, ठीक है, आ, हाँ, तो जिस तरह से आप कर रहे हैं, सुबह अगर उठ रहे हैं तो सूर्य देवता, ये सारी चीज़ें आपको पता है, बस ध्यान देने वाली चीज़ें। एक एक नंबर के क्वेश्चन यहीं से बनते हैं, इसी चीज़ का विशेष ध्यान रखना। अब ये क्वेश्चन हमेशा बनता है कि वैदिक वांग्मय को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है या कितने भागों में बांटा गया है। तो शुरुआत में ही मैंने बता दिया था कि इसमें चार भाग हैं, ठीक है। वैदिक साहित्य में आपको चार भाग हैं, या वैदिक वांग वैदिक वांग्मय को, वैदिक वांग्मय ज़्यादा सही है, ठीक है। वैदिक साहित्य में तो बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, मेन मेन तो यही है, ठीक है, यहीं से सारी चीज़ें उत्पन्न हुई है। संहिता में भी बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, ब्राह्मण में भी आ जाती हैं, आरण्यक में भी बहुत सारी आ जाती हैं, उपनिषद में भी बहुत बड़े बड़े हैं, ये आपको सिर्फ देखने में लग रहे हैं, ठीक है। ये अन्य विषय से काफ़ी बड़ी बड़ी चीज़ें हैं, इस पर रिसर्च हर एक टॉपिक पे किया जा सकता है, इनके हर एक भाग पे रिसर्च किया जा सकता है, ये इतनी बड़ी बड़ी चीज़ें हैं।
तो वैदिक वांग्मय को चार भागों में वर्गीकृत किया गया है, ठीक है। वैदिक वांग्मय जो है उसको कितने भागों में बांटा गया है? चार भागों में बांटा गया है। पहला संहिता, ठीक है, जिसको मंत्र भाग भी कहते हैं, संहिता, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद, क्रम से याद रख लीजिएगा, ठीक है। कभी कभी देखो इसमें जो क्वेश्चन बनता है अधिकतर तो यही पूछ लेता है कितने भागों में बांटा गया वैदिक वांग्मय को, ठीक है, ठीक है, ये वैदिक साहित्य को तो आप चार ही लिखना है, वैसे चार ही, यही क्वेश्चन ही बनता है इसमें और कुछ नहीं बनता। वैदिक वांग्मय को कितने भागों में बांटा गया है? चार। कौन कौन से? संहिता, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद। या हो सकता है कभी दे देगा संहिता, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद, इनका क्रम अलग अलग कर देगा, ठीक है, क्रम अलग अलग कर देगा। अब आपको बोल देगा क्रम में लगाने के लिए, तो सबसे पहले आपको कौन सा लगाना है? संहिता, दूसरे पे ब्राह्मण, तीसरे पर आरण्यक, चौथे पर उपनिषद, ठीक है। संहिता, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद, इसको आपको ध्यान से रट लेना है पूरा अच्छी तरह से, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट जो है, साहित्य के रूप में संपूर्ण वेद वांग्मय महत्वपूर्ण है, ठीक है। साहित्य जो होता है, ठीक है, चाहे वो लौकिक हो या वैदिक हो, सारे चीज़ें बहुत महत्वपूर्ण होती हैं, परंतु वैदिक वेद वांग्मय जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है सभी के लिए, चाहे वो लौकिक पढ़ने वाले हों या वेद पढ़ने वाले हैं, दोनों के लिए, या जो नहीं पढ़ते हैं उनके लिए भी, ठीक है। आवश्यक के अनुसार वेद का साहित्य बढ़ता गया, आवश्यकता के अनुसार यहाँ पे छूट गया था, आवश्यकता के अनुसार वेद का साहित्य बढ़ता गया और ब्राह्मण, आरण्यक तथा उपनिषद साहित्य क्रमशः विकसित हुए। जो मैं बोल रहा था ना कि चारों वेदों को अच्छे ढंग से पढ़ने के लिए संहिता, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद बढ़ बना दिए गए, ठीक है। तो सबसे पहले कौन आया? संहिता ही आया, उसके बाद ब्राह्मण, ब्राह्मण आरण्यक उपनिषद तो बाद के हैं। सबसे पहले कौन था? संहिता था। संहिताएं कौन कौन सी थी? ऋग्वेद संहिता, यजुर्वेद संहिता, सामवेद संहिता, अथर्ववेद संहिता, चार संहिताएं थी, ठीक है। कितनी संहिताएं थी? चार। ये भी क्वेश्चन बनता है आगे आपको, हालांकि ये मैं बताने वाला था, लिखा हुआ है, परंतु यही बता दे रहा हूँ, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। वैदिक वांग्मय को कितने भागों में बांटा गया? उसको भी चार भागों में बांटा गया। कौन कौन से? संहिता, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद। और संहिता को कितने भागों में बांटा गया है? चार भागों में, ऋग्वेद संहिता, यजुर्वेद संहिता, सामवेद संहिता, अथर्ववेद संहिता। वेद वही चीज हो गया, ठीक है। उसे डिटेल में कुछ भी कर सकते हो, संहिता भी कर सकते हो, वेद भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सामान्य परिचय समझने के लिए अभी ज़्यादा डिटेल में जाएंगे तो आपको जो आगे पढ़ना होगा वो भी भूल जाएंगे, ठीक है। अभी जो ज़रूरत है उसके हिसाब से पढ़ते चलिए, ठीक है। तो विकास होता गया संहिता का मतलब ये वेद मांग में जो था, ये चार संहिता, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद, इन सब का इतना तेजी से विकास, मतलब संहिताओं का विकास होने लगा तो धीरे धीरे ब्राह्मण में निकल गए, ब्राह्मण का आ, क्या हो गया, क्या कहते हैं, उत्पन्न हो गया, आरण्यक उत्पन्न हो गया, उपनिषद उत्पन्न हो, मतलब बना दिए गए उसको अच्छे ढंग से पढ़ने के लिए, समझने के लिए सारी चीज़ें बनती गई, ठीक है। जैसे कोई नाटक होता है, आपने लिखा, बहुत अच्छा लिखा, तो उसकी प्रसिद्धि धीरे धीरे लगती लगती, फिर उसमें टीकाएँ लिखने लगते हैं कुछ लोग, कुछ लोग ट्रांसलेट करने लगते हैं, फिर कुछ लोग उस आपको देख के या कुछ छोटा सा पार्ट लेके उसमें बहुत सारी चीज़ें अपने अपने अनुसार ग्रंथ लिखने लग जाते हैं, ठीक है। तो वही सारी चीज़ें इसमें चल रही हैं, ठीक है। प्राचीन काल से लेकर आज तक वेद वांग्मय संपूर्ण विश्व को विविध उपदेश देता रहा है।
इसीलिए इसके महत्व को अंकित करना प्रासंगिक है, ठीक है। तो जो वेद वांग्मय है संपूर्ण विश्व को इतने उपदेश दिया है, मतलब इतनी अच्छी अच्छी बातें बताई हैं, इतनी अच्छी अच्छी बातें वेदों में बताई गई हैं, जो लोग पढ़ रहे हैं वो लोग इसे भूल नहीं पा रहे और इसे सत्य मान रहे हैं। वेद अपौरुषेय माना जाता है, ठीक है। एक चीज़, हाँ ये छूट गया था, मुझे शुरुआत में ही बताना चाहिए था। वेद जो होता है वो अपौरुषेय होता है, ठीक है, अपौरुषेय। इसको किसने लिखा किसने नहीं कुछ पता नहीं, ठीक है। वेदों का कल जब आप पढ़ाएँगे तो आपको पता चलेगा, ठीक है। तो अभी समझ लेना है कि वेद अपौरुषेय है, क्या लिखा कुछ नहीं, कोई प्रमाण ही नहीं है। आज तक जितने लोगों ने रिसर्च किया कोई नहीं बता पाया कि ये वेद को किसने लिखा, कब लिखा गया, कोई भी नहीं। अनुमान के आधार पर या रिसर्च करके इसके लगभग बताया जाता है कि इसके पहले का ही है, हम फिक्स नहीं बता रहे हैं। जो हम डेट बता रहे हैं मैक्स मूलर या जैकोबी, बाल गंगाधर तिलक, हम बत, वो लोग तो लगभग में बता रहे हैं कि इतना हो सकता है, इसके पार का ही है, हमें नहीं पता मेन कि कब ये लिखा गया, ठीक है। इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना। वेद भारतीय भारतीय धर्म के उत्स हैं। मनु के अनुसार ये वेद सभी ज्ञानों के अध्ययन कोश हैं। हाँ, बहुत अच्छी बात कही है इन्होंने कि देखो वेद में कोई भी ऐसा चीज़ नहीं है जो निहित नहीं है, चाहे वह कौन कौन से कर्म होते हैं, बहुत सारे कर्मों के बारे में बताया गया। जब अभी हम डिटेल में संहिताओं को पढ़ेंगे ना, ऋग्वेद संहिता, यजुर्वेद संहिता, तो उसमें जो मुख्य विषय वस्तुएँ होती हैं उसको पढ़ेंगे तो आपको ये जो ये वाला है ज्ञानों का अध्ययन कोश है। क्यों कोश कहा गया, ज्ञानों का कोश क्यों कहा गया? कोई चीज़ की अगर डिक्शनरी बनती है, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी आज है आप लोगों के सामने इंग्लिश की, वो शब्दों का कोश है। इतना फेमस क्यों? क्यों? क्योंकि अन्य शब्द जहाँ हमें पे अच्छे ढंग से नहीं भी समझ पाते, हम उसमें देखते हैं, उनकी व्याख्या देखते हैं। यार बहुत लोग रिसर्च करते हैं ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में शब्द आजकल हिंदी के भी कोई, जैसे स्टेशन जो है स्टेशन, वहाँ जाओ तो क्या बोलते हैं स्टेशन स्टेशन, तो वो भी शब्द ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में अब तो शायद जोड़ दिया गया है, ठीक है, ये दो साल तीन साल पहले ही जोड़ा गया है। तो ये शब्द जो है वो जुड़ते जाते हैं। ऐसा कहा गया है कि जो ज्ञान मतलब वेद है वो ऐसी डिक्शनरी है जिसमें हर एक चीज़ का समाधान है उसमें, ठीक है, समझ रहे हो ना? हाँ, जो चीज़ समझ ना आए कमेंट कर लीजिएगा, मैं देखूंगा तो आपको आ, क्या कहते हैं मैसेज ज़रूर करूँगा, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट जो है वेद भारतीय धर्म के उत्स हैं। भारतीय धर्म ने वेद को इतना महत्व दिया है कि ईश्वर की निंदा सह्य है किंतु वेद की निंदा नहीं। हाँ, ये चीज़ भी ठीक ही है, काफ़ी हद तक कह सकते हैं, परंतु जो लोग बहुत सच्चे भक्त होते हैं हो सकता है ये इस चीज़ को ना माने, ठीक है। तो बताया जा रहा है कि वेद में इतने अच्छी अच्छी चीज़ें बताई गई हैं कि जो लोग आजकल के लोग या पढ़े लिखे जो लोग हैं वो वेदों को महत्व देते हैं, ठीक है, कि यार क्या कहते हैं, क्या कहते हैं धर्म वेदों को इतना महत्व दिया है कि ईश्वर की ना, हाँ कहने का मतलब वही है कि देखो कोई बुरा मत मानना, ये चीज़ सत्य है। देखो जो चीज़ वेद यार इतनी सारी चीज़ इसमें बताई गई हैं, वेदों की कोई निंदा नहीं कर सकता। मैक्स मुलर उलर तो आए थे, वो तो संस्कृत नष्ट करने आए थे ना, उन्हें भेजा गया था कि तुम जाओ उन्हें संस्कृत नष्ट करो, फिर भी वो लोग पता नहीं लगा पाए कि वेद कब लिखा गया, ठीक है।
कब लिखा गया, किसने लिखा, कुछ पता नहीं लगा पाया। यहाँ पे कहा जा रहा है कि देखो, एक तरफ कह सकते हो कि चलो भाई ईश्वर को भी हम निंदा सह सकते हैं कि चलो ईश्वर ऐसा है वैसा है, निराकार है, ये कह सकते हो, नहीं पता है। दर्शन के बाद चीज़ें हैं, इसमें दर्शन में हम डिस्कस कर लेंगे ये ईश्वर ईश्वर के बारे में। परंतु वेदों का भाई साहब, वेदों को गलत मत ठहराओ, वेद हमारे लिए अपौरुषेय है, इसमें इतनी अच्छी अच्छी चीज़ें बातें गई हैं, कोई भी लिखा हुआ में उससे मतलब नहीं है, अपौरुषेय है, ये भगवान द्वारा हम मानते हैं कि ये अपौरुषेय है, ठीक है, ये भगवान द्वारा लिखा गया है, भगवान कोई भी हो सकता है, ठीक है। हाँ <clears throat> तो ये सामान्य सा परिचय था। अब हम अंदर घुसते हैं, जो आपको क्वेश्चन वाइज जो अधिकतर पूछने को मिल जाते हैं आपको पेपर में, ठीक है, उन सभी के बारे में हम आज हम बात करेंगे, ठीक है। वेदों का परिचय छोटा छोटा जानेंगे, ये काफ़ी अच्छी चीज़ें हैं, इसमें जो लिखा गया है नोट्स काफ़ी अच्छा है, ठीक है, घबराने की बात नहीं है, आप लोग समझते जाइए, सुनते जाइए। देखो अगर नोट्स बना लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है, इसे रोक रोक के या फिर एक बार पूरा देख लीजिएगा वीडियो, ठीक है, उसके बाद रोक रोक के बनाइएगा, ठीक है। हाँ, तो आप लोगों को ध्यान आता रहेगा। मैंने भी ऐसे जितने भी मेरे पास जो नोट्स हैं अभी, तो मैंने भी ऐसे ही बनाया, बहुत सारे यूट्यूब चैनल से देखे हैं या खुद से। जो सबसे पहले तो मैं ये तो जो मैं अभी पढ़ा रहा था ये आपको संस्कृत साहित्य की इतिहास में मिल जाएगा, वहाँ से मैंने ये नोट्स बनाया हुआ है, ठीक है। अब बुक नहीं पढ़ते इसलिए ये सारी चीज़ें बतानी पड़ रही है, वरना और आसान तरीके से। अभी लास्ट वाली जो स्लाइड है वो बहुत आसान है, वही तो रटना है। <laughs> चलो देखते हैं, ठीक है। संस्कृत वेदा नाम परिचय, वेदों का परिचय जो है, संस्कृत साहित्य में वेदों का स्थान सर्वोपरि है। संस्कृत साहित्य की बात करें तो वेदों का जो स्थान है सबसे ऊपर आता है, ठीक है। सर्वप्रथम क्या है, वेद है, यानी कि ज्ञान। ज्ञान को सर्वोपरि मानना ही आप लोगों के लिए बहुत अच्छा कारण बन सकता है आगे की चीज़ें समझने के लिए। अपौरुषेय वेद, मैंने बताया था ना अभी सामान्य परिचय पढ़ाते समय कि वेद क्या है, अपौरुषेय है, ठीक है। इसको किसने लिखा, कब लिखा गया, कुछ भी पता नहीं है। वैदिक साहित्य चतुर्विधम विभजते, वैदिक साहित्य को कितने भागों में विभाजित किया गया है, चार भागों में, ठीक है। अब ध्यान से सुनते जाओ, यहाँ से काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, इसलिए मैं बता रहा हूँ कि ध्यान से सुनना, ठीक है। तो वेदों को चार भाग, वैदिक साहित्य को चार भागों में बांटा गया है, संहिता, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद। क्रम इसका याद रखना, पहले संहिता आता है, दूसरे पे ब्राह्मण आता है, तीसरे पे आरण्यक आता है, चौथे पे क्या आता है, उपनिषद आता है, ठीक है। हम्म चारों वे चत्वारो वेदा सन्ति, वेद कितने हैं, चार हैं। संहिताएं देखो, संहिताओं को, संहिताएँ वेद ही हैं, ठीक है। जो संहिता है वो ऋग्वेद संहिता, यजुर्वेद संहिता, सामवेद संहिता, या फिर वेद कितने हैं, चार हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, दोनों सेम ही है, कोई अलग नहीं है, बस वही नाम अलग अलग है थोड़ा, ठीक है। संहिता कह सकते हैं, देखो इनमें मंत्र ही है, मंत्र भाग को संहिता कहते हैं, इसलिए यहाँ पे संहिता कहा गया क्योंकि उन मंत्रों का समन्वय यहाँ पे किया गया है, ठीक है। गद्य की भी बात कही गई है, तो यजुर्वेद जब हम पढ़ाएंगे डिटेल में तो उसमें आपको बता देंगे कि क्यों कहा जाता है, कैसे कहा गया, ठीक है। हाँ, तो वेद कितने हैं, चार है, चत्वारो वेदा सन्ति, वेद चार है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। ये भी क्रम आपको याद रखना है, पहले ऋग्वेद आता है सबसे प्राचीन, उसके बाद यजुर्वेद, फिर सामवेद, फिर अथर्ववेद। अथर्ववेद क्या है, सबसे हाँ पुराना ऋग्वेद है, अभी जो है फिलहाल का अथर्ववेद है, ठीक है। सबसे बाद का क्या है, अथर्ववेद है।
वैदिक मंत्रों का संग्रह संहिता कहलाता है। जो मैं बोला था ना, संहिता साहित्य किसको कहते हैं, अगर पूछा जाए तो उसको क्या कहते हैं, वैदिक मंत्र जो होते हैं ना, वैदिक, जिसमें वैदिक मंत्रों का, वैदिक चीज़ें बताई गई हैं मंत्रों में, चाहे वो संहिता हो, स्तुति हो, स्तुति पाठ हो या कुछ और चीज़ें हो, तो उसको क्या कहते हैं, संहिता कहते हैं। इसमें क्या होता है, मंत्र होता है। चतस्त्र संहिता संति, संहिताएँ कितनी है, ऋग्वेद संहिता, यजुर्वेद संहिता, सामवेद संहिता, अथर्ववेद संहिता। एक तरह से आप लोग ये सोच सकते हैं ना, मैं आपका रिवीजन भी करवाते जा रहा हूँ साथ में, क्योंकि देखो पढ़ाने का जो स्टाइल है ना वो भाई, हम लोग जब तैयारी करते थे तो हम लोग हमने काफ़ी चीज़ें देखा है कि कोई इतने डिटेल में नहीं पढ़ाता, ऊपर ऊपर से पढ़ा के निकल जाता है। तो अगर आप लोग यहाँ तक पहुँचे हैं ना तो काफ़ी ध्यान से सुनिएगा, एक बार में ही आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। ज़्यादा ज़्यादा ठीक है, दस पंद्रह बीस मिनट की वीडियो होगी, आप देख के निकल जाइए, आराम से नोट्स बना लीजिए। तो संहिता कितने हैं, चार हैं, ऋग्वेद संहिता, यजुर्वेद संहिता, सामवेद संहिता, अथर्ववेद संहिता। वेद में, में तीन प्रकार के स्वर प्रयुक्त होते हैं, ठीक है, उदात्त, अनुदात्त, स्वरित, ठीक है, उच्च, उदात्त, अनुदात्त और स्वरित जो समान रूप होते हैं, ठीक है। कंठ तालु आदि के ऊपरी भाग से बोले जाने वाले, कंठ तालु आदि के नीचे से बोले जाने वाले और दोनों स्थान से बोले जाने वाले स्वरित हो जाते हैं, ठीक है। ये सामान्य सा परिचय कभी कभी पूछ लिया जाता है कितने प्रकार के स्वर प्रयोग किए जाते हैं, तो तीन प्रकार के स्वर प्रयोग किए जाते हैं, आप उसमें लिख दीजिएगा उदात्त, अनुदात्त, स्वरित, या अगर इनमें से कोई पॉइंट दे देता है तो आप उसको लिख दीजिएगा, हाँ उदात्त मिल जाता है, अनुदात्त और स्वरित नहीं है तो उदात्त हो जाएगा, अगर अनुदात्त दिया तो अनुदात्त लगा दीजिएगा। पर देख लीजिएगा क्वेश्चन किस तरह से पूछा नहीं है, हो सकता है तीनों देके एक अलग दे दे, पूछ ले कि इसमें से कौन सा स्वर नहीं है, तो जो अन्य होगा इनके अलावा वही लगा दीजिएगा, ठीक, आपका ठीक हो जाएगा क्वेश्चन। एक क्वेश्चन चार नंबर का होता है, अगर डी यू का दे रहे हैं, जे एन यू का दे रहे हैं तो एक नंबर मिल जाएंगे आपको। वेद में मुख्यतः चतुर्दश छंद का प्रयोग किया गया। चतुर्दश किसको बोलते हैं, चौदह को बोलते हैं, ठीक है, चौदह छंद का प्रयोग किया गया है। वेद में लेट लकार का प्रयोग होता है। वेद, हाँ ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये कई बार पूछा गया है, ये इस चीज़ का विशेष ध्यान देना। वेद में किस लकार का प्रयोग किया जाता है, लेट लकार का, ठीक है, इस चीज़ का विशेष ध्यान देना। वैदिक सं, वैदिक संस्कृत प्रयुक्त लकार का, अच्छा वैदिक संस्कृत प्रयुक्त लकार का, वैदिक संस्कृत में किस लकार का प्रयोग किया गया। अच्छा ये हो सकता है क्वेश्चन कहीं पाया हुआ है या कहीं लिखा हुआ था, जो मैंने ये लिखा है बाद में जुड़ा है, वरना पॉइंट देखो ऊपर वहीं तक बना हुआ था, तो इस चीज़ नीचे वाला जो लिखा हुआ है इसे ध्यान से दे, ध्यान से रट लीजिएगा, ठीक है। हाँ वेद में लेट लकार का प्रयोग होता है, कौन से लकार का, लेट लकार का, वही वेद में अगर पूछा जाए कौन से लकार का प्रयोग होता है तो लेट लकार आप लगा के आइएगा, आंख मूंद के, हैं <laughs> ठीक हो जाएगा आपको क्वेश्चन। क्वेश्चन को देखो साथ साथ में क्वेश्चन भी हम बताते चलेंगे कि आपको कहाँ से आइए। ये क्वेश्चन जो है इस बार भी पूछा गया था, ठीक है। वेदेषु अष्ट विकृतयः, वेद में कितने विकृत होते हैं, आठ विकृत होते हैं, ठीक, अष्ट विकृतयः। जटा, माला, शिखा, रेखा, ध्वज, दंड, रथ, घन।
क्रम याद रखना है, यही तो पूछा था, ये नहीं पूछा था कितने होते हैं, आठ। वो तो सब पढ़ के जाते हैं कि आठ होते हैं, आठ होते हैं। वेदों को पढ़ने के लिए ठीक है, जो क्रम है उनके आठ प्रकार के बताए गए हैं। प्रोक्ता इसको बोलने का उच्चारण करने के लिए आठ चीज़ें बताई गई हैं, ठीक है, कौन कौन सी चीज़ें होनी चाहिए, ये तो सबको पता होता है, आठ है आठ है, पर क्रम क्रम से कैसे होता है, पहले कौन आता है, ये चीज़ पूछ लिया गया था। चार पाँच यही दे दिया इसमें से, फिर उसने बोला क्रम में लगाओ, तो इसलिए आपको क्रम से रखना पड़ेगा। नीचे जो श्लोक लिखा हुआ है कि जटा माला शिखा रेखा, ये वाला, ठीक है, ये वाला आप देख लीजिएगा। हाँ, इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ, दिख रहा होगा वैसे तो। जटा माला शिखा रेखा ध्वजो दंडो रथो गण अष्टो विकृतया प्रोक्ता क्रमपूर्ण महर्षि भी, ठीक है। हालांकि आपको पहली ही लाइन याद करना है, उसमें ही सारे आ जा रहे हैं कि पहला आता है जटा पाठ माला, ठीक है, जटा माला शिखा रेखा ध्वज दंड रथ घन, ठीक है, ये आठ प्रकार के होते हैं। इसको आपको अच्छे ढंग से याद कर लेना है। नोट्स अगर बना रहे हैं तो इस पॉइंट को अच्छे ढंग से नोट कर, हालांकि ये सारा इंपॉर्टेंट है, अगर आप ये लिख लेते हैं आपको आजीवन भर काम देगा, ठीक है। संस्कृत से, संस्कृत से अगर आगे बढ़ना चाहते हैं तो हंड्रेड परसेंट इसे बना लीजिएगा, बहुत कम ही जगह आपको ये मिलने का चांस है, मिल गया तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। वैदिक कालस्य देवता, वैदिक काल के देवता ये भी आपको कई बार पूछ लिया जाता है। धूलोक के देवता, अंतरिक्ष लोक के देवता, पृथ्वी लोक के देवता, इनमें से कौन है? चार विकल्प दे दिए जाएंगे या तीन सही होंगे, एक गलत पूछ लिया जाएगा, इनमें से कौन नहीं है, ठीक है। दोनों तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं, कौन है या कौन नहीं है। कौन नहीं पूछेगा तो इसमें तो तीन सही होंगे, एक गलत होगा, ठीक है, वही आपको पता लगाना है। धूलोक किसको कहते हैं पता है? जैसे कि पृथ्वी है, सूर्य है, चंद्रमा है, ऐसे बहुत सारे प्लेनेट हैं, यानी कि वो क्या हो गया, धूलोक हो गया। ऊपर की चीजें जो होगी बहुत सारी धूलोक, जो अंतरिक्ष, अंतरिक्ष से भी, अंतरिक्ष तो यहाँ से दिख रहा है, ठीक है, जो पूरा ब्रह्मांड है उसमें क्या आ जाता है, धूलोक कहते हैं। और अंतरिक्ष जैसे पृथ्वी का, पृथ्वी से ऊपर का जो चीजें हैं जो यहाँ से दिखाई दे रही है वो अंतरिक्ष हो गया, ठीक है, अंतरिक्ष के देवता कौन हो गया, ठीक है। और पृथ्वी लोक के देवता यानी कि जो पृथ्वी पर जो चीजें हैं, ठीक है, वो हो गया। तो धूलोक के देवता कौन है संपूर्ण संसार में इस समय कौन लग रहा है आपको? सूर्य देखा होगा आपने, सारों अगर चारों मतलब चारों तरफ प्रकाश फैला रहे हैं तो उन्हें हम देवता मानते हैं। सूर्य, वरुण, मित्र जो होते हैं वो धूलोक के देवता हैं। और अंतरिक्ष के देवता, अंतरिक्ष तो ज़्यादा ज़्यादा वायु हो गए, वायु देख रहे हैं अंतरिक्ष में चलती रहती है, ठीक है। ज़्यादा ऊपर जाओ तो फिर वायु भी काम नहीं करती क्योंकि ग्रेविटी अपना इफेक्ट दिखा रही होती है, और ना वायु वहाँ पर भी होता तो उसको इसका मतलब ये थोड़ी है कि अंतरिक्ष नहीं कहेंगे। <laughs> तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना, ठीक है। अंतरिक्ष देवता, धूलोक देवता, पृथ्वी लोक देवता, ये सारी चीज़ें आपको रटी होना चाहिए। धूलोक के देवता कौन कौन से? सूर्य, वरुण, मित्र। अंतरिक्ष देवता कौन कौन से कहे जाते हैं? पर्यंत, वायु, इंद्र, मरुतश्च, ठीक है, यानी कि पर्यंत, वायु और इंद्र क्या कहे जाते हैं? अंतरिक्ष देवता कहे जाते हैं। अंतरिक्ष के इंद्र हो गए, जैसे बारसा वर्षा करते हैं, वायु चलती रहती है, आपको पता ही है, पर्यंत हो गया। पृथ्वी लोकस्य देवता, पृथ्वी लोक के देवता कौन है ये तो मुझे बताने की जरूरत नहीं है, ये तो आप लोगों ने बहुत जगह पढ़ा है।
पृथ्वी है, अग्नि है, सोम है, नदी है, बहुत सारे हैं, ठीक है। आपको बुक में मिल जाएगा, देख लीजिएगा, यहाँ मैंने कम ही लिखा हुआ है, हालाँकि नेक्स्ट में कभी रिवीजन करवाएँगे तो आपको वहाँ पे दिखा देंगे कुछ चीज़ें। हालाँकि ये सारी बहुत कम ही पूछे जाती हैं, कभी कभी पूछ लेता है, ठीक है। कभी कभी पूछता है, इसका मतलब ये थोड़ी है कि हम लोग मेहनत नहीं करें इसे छोड़ दें, नहीं, हमें सारी चीज़ें कवर करके चलनी पड़ेंगी। एक एक नंबर आपके लिए मायने रखता है, ठीक है। हम्म। एक एक नंबर क्या रखता है आपके लिए, क्या रखता है, मायने रखता है। अब ये देखो, अभी जितना मैंने पढ़ाया है, अभी जो हम लोगों ने जितना भी डिस्कशन किया है ना, अगर उसकी हम बात करें तो चलो एक एक करके ही पढ़ा देता हूँ, तो उसमें से आपको चार पाँच क्वेश्चन क्लियर हो गए। अभी जितने भी ये आठ, आठ पेज की स्लाइड है, इस स्लाइड में कम से कम आपके दस बारह क्वेश्चन क्लियर होने वाले हैं, ठीक है, हंड्रेड परसेंट देख लीजिएगा। वेद कौन कौन से हैं तो आपको मैंने बता दिया है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, ठीक है। ऋग्वेद और ऋग्वेद के भी ब्राह्मण होते हैं, ऋग्वेद के भी आरण्यक होते हैं, ऋग्वेद के भी क्या होते हैं, उपनिषद होते हैं। ऐसे यजुर्वेद हो गया, देखो एक मिनट यहाँ दिखा देता हूँ आपको, स्लाइड थोड़ा नीचे करके दिखा देता हूँ, ठीक है। ये देखो वेद कौन से हैं, ऋग्वेद हो गया, यजुर्वेद हो गया, ठीक है, ऋग्वेद हो गया, यजुर्वेद हो गया, सामवेद हो गया। तो ये ऋग्वेद जो है इसका भी क्या है, ब्राह्मण है, आरण्यक है, उपनिषद है। ऐसे यजुर्वेद का भी ब्राह्मण है, आरण्यक है, उपनिषद है। सामवेद का भी आरण्यक, उपनिषद और ब्राह्मण है, ठीक है। अथर्ववेद का भी आरण्यक, उपनिषद, ब्राह्मण है। सभी के ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद होते हैं, क्योंकि ये बाद में विकास हुए तो उन्हीं आगे जो पुरानी चीज़ें थे उन्हीं को आ, मतलब सरल करने के लिए सारी चीज़ें बना दी गई, या विकास हो गया थोड़े थोड़े चीज़ें, या फिर उनकी ब्रांच के जैसे ब्रांच होती है, जैसे देखा होगा आपने बरगद का पेड़ जो होता है उसके जब जो ब्रांच से क्या कहते हैं नया एक पेड़ निकल जाता है, वैसे ही ये सारी चीज़ें हैं, ऐसे ही आस, आसान तरीके से इसे समझा जा सकता है, ठीक है। तो ऋग्वेद के ब्राह्मण की बात करें तो दो ब्राह्मण है, ऐतरेय ब्राह्मण, सांख्यान ब्राह्मण। इसमें से हंड्रेड परसेंट आपको दो तीन क्वेश्चन मिल जाएंगे, हंड्रेड परसेंट। ये पूरा जो स्लाइड है इसको आपको बनानी है, ठीक है। जो लोग भी देख रहे हैं इसको स्लाइड को या तो फोटो, हाँ इसको क्लिक करके या फिर आप ये लो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा यहाँ से, ठीक है। इसको हंड्रेड परसेंट आपको रटना है, इसमें से क्वेश्चन आपको पूछ लिया जाएगा, ठीक है। हाँ, ऋग्वेद के ब्राह्मण अगर पूछ लिया जाएगा, ऋग्वेद में कितने ब्राह्मण है, दो ब्राह्मण है, कौन कौन से, ऐतरेय ब्राह्मण और सांख्यान ब्राह्मण। सांख्यान को भी कौशिकी कहते हैं। ये ऋषियों के नाम है, ठीक है। ये जो आप लोग सोच रहे होंगे कि ऐतरेय कौन है, सांख्यान कौन है, शतपथ ब्राह्मण, तैत्तिरीय ब्राह्मण, ये सब क्या है, ये सब ऋषियों के नाम है। वो जो लोग, जिन लोगों ने थोड़ा थोड़ा प्रचार प्रसार किया, बनाया उन, ठीक है, अलग अलग थोड़ा सा जो ब्रांच अपनी अपनी निकाली इन सभी में से उन्होंने अपने ही नाम पे रख दिया, ठीक है। अधिकतर ये जो है ना, ये सब मतलब बहुत विषय वस्तु से रिलेटेड होती हैं और जिन्होंने किया है ना उन्हीं वेद वेद और जितने भी होते हैं, देखोगे आपने अभी आपने लौकिक वौकिक पढ़ा होगा, वैदिक पढ़ा होगा, अधिकतर जो होते हैं ऋषियों अपने नाम पे ही रख देते हैं। इससे क्या होता है, ऋषि का भी नाम पता चल जाता है लोगों को और विषय वस्तु को भी थोड़ा समझने में आसानी हो जाती है, ठीक है। तो ऋग्वेद के ब्राह्मण कौन कौन से, ऐतरेय ब्राह्मण और सांख्यान ब्राह्मण हो गए। अब पूछा जाएगा ऋग्वेद के आरण्यक ग्रंथ कौन कौन से हैं, तो कौन कौन से हैं, ऐतरेय और सांख्यान, वही है, सेम ही है। उपनिषद भी क्या है, ऐतरेय और कौशिक की सेम ही है। ऋग्वेद के ब्राह्मण आरण्यक उपनिषद कितने हैं, दो दो ही हैं, वही है और सेम ही है, बिल्कुल भी बदलाव नहीं। अब ये सोच रहे हैं कि ब्राह्मण वाले ऐतरेय अलग होंगे, आरण्यक वाले ऐतरेय अलग होंगे, उपनिषद वाले ऐतरेय अलग होंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, तीनों सेम है, ठीक है। घबराने की कोई बात नहीं है, जो पढ़ना है क्लियर करके पढ़ो। कुछ भी डाउट होता है कमेंट में ज़रूर पूछिएगा। दूसरा क्या है, वेद कौन सा है, यजुर्वेद। यजुर्वेद के ब्राह्मण कौन कौन से हैं, यहाँ पे देख लीजिए। यजुर्वेद ये रहा, ब्राह्मण ये रहे, ठीक है। ये मत देखने लग जाना, <laughs> गलत हो जाएगा, ठीक है। ये है, ऐसे चल रहा है, ठीक है, ऐसे चल रहा है। सामवेद का इधर है, अथर्ववेद का इधर है, ऐसे चल रहा है, ऐसे चल रहा है पूरा, ठीक है। इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना। ये इसका साइज काफ़ी बड़ा है, छोटा कर लूँगा बाद में। चलो, यजुर्वेद के ब्राह्मण कौन कौन से हैं, शतपथ ब्राह्मण, तैत्तिरीय ब्राह्मण, ठीक है। यजुर्वेद के जो आरण्यक ग्रंथ है कौन कौन से हैं, बृहदारण्यक, तैत्तिरीय आरण्यक। इन सब के बारे में हम आगे डिटेल में बात करेंगे, घबराने की कोई बात नहीं है, ठीक है। अभी ये चार्ट आपको याद करना है, ये चार्ट या तो ऐसे या फिर अपने अनुसार कुछ भी सरल भी बना सकते हैं, या ऋग्वेद का अलग अलग ही लिख सकते हैं, यजुर्वेद का अलग लिख लीजिए, सामवेद का। यहाँ लिखने का मतलब ये है कि आपको सब कुछ सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। इस तरह से भी बना सकते हैं, काफ़ी अच्छा है। यजुर्वेद के अगर आरण्यक ब्राह्मण की बात की जाए तो शतपथ ब्राह्मण और यजुर्वेद में तैत्तिरीय ब्राह्मण, ठीक है। यजुर्वेद के दो भेद हैं, कृष्ण यजुर्वेद, शुक्ल यजुर्वेद, आगे हम बात करेंगे। आरण्यक कौन कौन से हैं, बृहदारण्यक, तैत्तिरीय आरण्यक। यजुर्वेद के उपनिषद कौन कौन से हैं, तैत्तिरीय उपनिषद, कठोपनिषद, श्वेताश्वतरोपनिषद, ठीक है। तो ये हो गया, ऋग्वेद भी हो गया, यजुर्वेद हो गया। अब हम बात करते हैं सामवेद, ठीक है। सामवेद के ब्राह्मण कौन कौन से हैं, पंचविंश, षड्विंश, आर्षेय, दैवत, छांदोग्य, संहिता, वंश, जैमिनी, सामविधान, ठीक है। इतने से इसमें सबसे अधिक ब्राह्मण देखो सब आपको याद क्या, याद क्या, ऋग्वेद का तो आपके याद हो गया, दो ही है, तैत्तिरीय और सांख्यायन तीनों सेम ही है, ठीक है। यजुर्वेद के दो याद कर लेना और नीचे जो अथर्ववेद है उसको याद करना, बाकी जो बचे किसमें आ जाएंगे, सामवेद में। सामवेद में सबसे अधिक ब्राह्मण पाए जाते हैं, ठीक है। और आरण्यक ग्रंथ की बात तो और है, तवलकार या तलवकार, देखो तव, तवलकार या फिर कहीं कहीं तलवकार भी दिया रहता है, तो वो सेम ही है, ठीक है। हालांकि यही तवलकार ही ठीक है, तलवकार नहीं है, ठीक है, तवलकार ही मुझे लगता है ठीक है, देख लीजिएगा कहीं पे। हालांकि दोनों दोनों नाम मिल जाते हैं, मैंने देखा है बहुत सारी बुकों में दोनों नाम मिल जाते हैं मुझे। इसमें भी दो है, सामवेद के भी आरण्यक की बात की जाए तो दो है, तवलकार और छांदोग्य, ठीक है। सामवेद के उपनिषद की बात की जाए तो कौन कौन से हैं, छांदोग्य और केन। मतलब छांदोग्य इसका जो है ब्राह्मण भी है, छांदोग्य इसका आरण्यक भी है, और छांदोग्य इसका क्या है, उपनिषद भी है। एक तो मिल गया और एक एक अलग हो गया। तवलकार भी डिफरेंट है, ये भी याद हो जाएगा। केन उपनिषद जो है वो सामवेद का ये है, तो आप लोगों को पता हो जाएगा धीरे धीरे, ठीक है। अब अथर्ववेद की बात करें तो अथर्ववेद का ब्राह्मण ग्रंथ जो है वो क्या है, गोपथ ब्राह्मण, गोपथ ब्राह्मण है, ठीक है। गोपथ ब्राह्मण किसका है, अथर्ववेद का। और अथर्ववेद के आरण्यक की बात की जाए तो नहीं मिलता इसका, ठीक है, खाली है, यहाँ पे देख सकते हैं बिल्कुल खाली है। अथर्ववेद के उपनिषद की बात करें जाए तो तीन होते हैं, प्रश्न मुंड मांडुक्य, ठीक है, ऊपर का याद कर लो, बाकी तो उपनिषद है तो अपन ऐसा लगा लेना। प्रश्न मुंड मांडुक्य यानी कि प्रश्न हो गया प्रश्नोपनिषद, मुंड से हो गया मुंडकोपनिषद, मांडुक्य से हो गया मांडुक्य उपनिषद, प्रश्न मुंड मांडुक्य, ठीक है। तो ये आपको पूरा रटना है, इसमें से दो दो तीन क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे यहाँ से, ठीक है।
अब हम बात कर लेते हैं ऋग्वेद के, जैसे दो भाग थे ना, ये यहाँ पे देखा होगा आपने, ये ऐतरेय और सांख्यायन, उसमें से ही थोड़ा थोड़ा हम ये सामान्य सा परिचय पढ़ रहे हैं। अभी तो हम ऋग्वेद को अच्छे ढंग से पढ़ेंगे, सामवेद को पढ़ेंगे, अथर्ववेद को पढ़ेंगे, ठीक है, यजुर्वेद को पढ़ेंगे, सभी वेदों को अच्छे ढंग से पढ़ें। आज हम सामान्य सा परिचय जान रहे हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इससे क्या होगा कि आपके आने वाले जो टॉपिक है वो सारे बिल्कुल क्लियर होते जाएंगे, ठीक है। हाँ, जो लोग यहाँ तक पहुँचे हैं और जुड़े रहिए, आपको काम की चीज़ें बताई जा रही हैं, ठीक है। जो भी फालतू की चीज़ें उससे मैंने पहले ही स्लाइड से हटा दिया है। आठ स्लाइड में आपको पूरा आराम से वैदिक साहित्य का एक सामान्य सा परिचय बताया जाएगा। उसके बाद एक एक चीज़ें आपको अच्छे ढंग से समझा दी जाएंगी। संहिता, चार संहिताओं को अलग अलग करके, संहिता यानी कि ऋग्वेद संहिता अलग बताएंगे, यजुर्वेद संहिता अलग बताएंगे, सामवेद अलग बताएंगे, अथर्ववेद अलग, ब्राह्मण भी अलग, आरण्यक भी अलग, उपनिषद भी अलग, ठीक है, और वेदांग भी अलग, जिससे एक भी डाउट आपके मन में न रह जाए। क्वेश्चन कहाँ से आ रहे हैं उस वो तत्काल तो आपको बताते ही चल रहा हूँ और आगे भी बताता रहूँगा। ऐतरेय ब्राह्मण जो हम बात कर रहे थे, ऐतरेय ब्राह्मण किसका है? ऋग्वेद का है, ऋग्वेद का, ठीक है। इसमें कितने अध्याय हैं? चालीस अध्याय हैं। कितने अध्याय हैं? चत्वारिंशत, ठीक है, चालीस अध्याय हैं। और उसी का भाग जो था सांख्यायन, सांख्यायन को कौशिकी कहते हैं, उसमें कितने अध्याय हैं? तीस अध्याय हैं, ठीक है। शतपथ ब्राह्मण किसका था? यजुर्वेद का था। यजुर्वेद का ब्राह्मण और शतपथ ब्राह्मण दो भागों में है, मध्यांदिन शाखा कण्व और कण्व शाखा, ठीक है। अगर आप लोग नोट्स बना रहे हैं तो बना लीजिएगा, ठीक है। आगे हम इनमें अच्छे ढंग से मैं बता रहा हूँ, डिटेल में बात करेंगे, तो अभी आप अगर सुन भी रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, नोट्स बनाना है तो आगे से भी बना सकते हैं। हालांकि ये जो भूमिका टाइप की मैंने बनाया है, ये आपके मस्तिष्क को इतना प्रभाव डालेगा कि आगे जो आने वाली चीज़ें हैं वो बिल्कुल क्लियर समझ में आएंगी, ठीक है। घबराने का बिल्कुल भी नहीं है, हम आपके साथ हैं, आप हमारे साथ जुड़े रहिए। मध्यांदिन शाखा में चौदह कांड हैं और कण्व कण्व शाखा में कितने हैं? सत्रह है। ये किसके भाग है? शतपथ ब्राह्मण के, ठीक है। यहाँ पे ऐसे स्लाइड है, तो वही चीज़ें हैं जो मैंने समझाने के लिए बता रखा है कि यहाँ चौदह कांड है और सात अध्याय हैं, ठीक है। कण्व शाखा में चौदह कांड है और एक सौ चार अध्याय है, ठीक है। तैत्तिरीय ब्राह्मण, तैत्तिरीय ब्राह्मण की बात करें तो तैत्तिरीय ब्राह्मण जो है वो अत्र त्रयः कांडाः सन्ति। इसमें कितने कांड हैं? तीन है। तैत्तिरीय आरण्य किसका था? तैत्तिरीय की बात अगर आप करोगे तो यहाँ पे दिख रहा है तैत्तिरीय कहीं पे, हाँ? यहाँ दिख रहा है ना, किसका है ये? यजुर्वेद का है। तो इसमें कितने कांड हैं? तीन कांड हैं, ठीक है। गोपथ ब्राह्मण को दो भागों में बांटा गया है, पूर्व भाग और उत्तर भाग। पूर्व भाग में पंच प्रपाठक है, उत्तर भाग में छठ प्रपाठक है। आप सोच रहे हैं सर अभी तो आप बता रहे थे भैया कि अब कांड यहाँ पे प्रपाठक है, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप कांड को प्रपाठक को कुछ नहीं है, ठीक है। जो चीज़ें मेन मेन है वो हम आपको बता रहे हैं, ठीक है। बस आपको ये छोटी छोटी चीज़ें भागों के बारे में याद रखना है, हालांकि ये सारी चीज़ें आगे डिटेल में है, ठीक है। प्रपाठक और प्रपाठक ये जैसे भाग होते हैं, कांड होते हैं, सब एक समान होते हैं। ये सब ये चीज़ें ऐसे बना दी गई हैं अच्छे से, ठीक है, समझना आपको है।
जैसे कि रूपक पढ़ते होंगे, उपरूपक पढ़ते हैं, बहुत सारे भाग हैं, संहिता, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद, बहुत सारे भाग हैं, ठीक है। इन सब चीज़ों को सामान्य परिचय को समान तरीके से पढ़ो, डिटेल को डिटेल तरीके से पढ़ो, तभी पढ़ने का मज़ा। आप ये जहाँ पे डिटेल में घुसने लगोगे तो कुछ भी समझ नहीं आएगा, दिमाग का दही हो जाएगा। इस चीज़ लिए फ्री माइंड से पढ़ो, ठीक है। हाँ, <clears throat> तो गोपथ ब्राह्मण जो है वो किसका है? गोपथ ब्राह्मण जो है वो अथर्ववेद का है। उसको कितने भागों में बांटा गया है? दो भागों में, पूर्व भाग और उत्तर भाग, ठीक है। पूर्व भाग जो है जिसमें पंच प्रपाठक है, उत्तर भाग किस कितने छठ प्रपाठक में लिखा गया है, ठीक है। यहाँ पर भी ये देख सकते हैं नीचे अथर्ववेद, पूर्व भाग, उत्तर भाग, पूर्व भाग जो है पंच प्रपाठक, उत्तर भाग छठ प्रपाठक, ठीक है। ये देखो यहाँ पर भी वैसे वही चीज़ें हैं जो ऊपर पढ़ाया मैंने कि ऋग्वेद, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो मैंने कहीं मेंशन किया था, नहीं किया था ना कि कौन ऋग्वेद का है यजुर्वेद का, यानी कि जो मैंने ऊपर बताया आपको यहाँ पे थोड़ा सा विस्म मतलब भूल गए होंगे कि यार ये तो पढ़ा पढ़ा सा लग रहा था, ठीक है। फिर नीचे एक ऐसी स्लाइड आती है जिसमें सारा चीज़ें क्लियर हो जाता है कि अरे अच्छा ऐतरेय ब्राह्मण और सांख्यान जो था वो ऋग्वेद का था, उसमें अभी भाई अभी अभी पढ़ा है हमने कि ऐतरेय ब्राह्मण में चालीस अध्याय हैं, सांख्यान में तीस अध्याय हैं। तो वही चीज़ें ऐसे ही स्लाइड बनाने से आपको पता होता है, लिखते समय ही याद हो जाता है। इसीलिए अब बता रहा हूँ कि आप लोग भी नोट्स बनाइए, अगर हो सक अगर इसी का ही नोट्स बनाना ना तो आप रोक कर लिख रोक के लिखते रहिए, समझते रहिए, ठीक है। एक बार वीडियो देखने के बाद ही कीजिएगा, हाँ ठीक है। या फिर इसको वीडियो को डाउनलोड कर लीजिएगा, यूट्यूब पे डाउनलोड भी हो जाता है, रख लीजिएगा, नहीं कोई दिक्कत नहीं है, डाउनलोड करने के फ़ोन आपका भर जाएगा। सीधे आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लीजिएगा, प्लेलिस्ट मैंने बना दिया, वहाँ पर आपको मिल जाएगी, डायरेक्ट देखिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। यजुर्वेद का देखो अभी मध्यांदिन शाखा और कण्व शाखा की बात कर रहे थे, जो चौदह कांड शतपथ ब्राह्मण शताध्याय जो है चौदह कांड और सौ से एक सौ कितने कांड थे, एक सौ चौदह था मुझे लगता है ना, सात सात एक सौ सात के लगभग में था, हाँ कोई बात नहीं। यहाँ पे <clears throat> एक मिनट स्लाइड पीछे चली गई है, तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना। इस तरह से आप बना सकते हैं। तैत्तिरीय ब्राह्मण तीन में तीन कांड है, गोपथ ब्राह्मण के दो भाग हैं, पूर्व भाग और पूर्व भाग उत्तर भाग। पूर्व भाग कितने हैं, पंच प्रपाठक है, उत्तर भाग छठ प्रपाठक है, ठीक है। तो अब वेद क्या कहते हैं, <clears throat> वैदिक वांग्मय को चार भागों में बांटा गया था, किसमें, संहिता, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद, ठीक है। अब उन्हीं को थोड़ा थोड़ा हम डिटेल में पढ़ेंगे। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट है। अभी तक जितने हमने पढ़ा उसमें से कम से कम चार पाँच क्वेश्चन क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। तो संहिता आपको बताया था मैंने, चार संहिताएं हैं, ठीक है। कौन कौन सी, ऋग्वेद संहिता, यजुर्वेद संहिता, सामवेद संहिता, अथर्ववेद संहिता, ठीक है। ऋग्वेद संहिता में साकल, वास्कल, असोल, ये इसके भाग हैं, ठीक है। ये इसके कह सकते हैं कि कितने प्रकार, मतलब कितने भाग हैं, कितने अध्याय हैं, ये भी कह सकते हैं यजुर्वेद के, ठीक है। इस तरह से समझ सकते हैं आप, या शाखाएं कह सकते हैं, ठीक है। अध्याय नहीं, अध्याय नहीं, शाखाएं कहिए इसको, ठीक है। ऋग्वेद की शाखाएं जो है साकल, वास्कल, असलान, संख्यान, मंडुकायन, कपिष्ठल, ऋग्वेद, देवदर्श, चौरणवैत, ठीक है। हालाँकि इसमें से मिलती कम ही है, पाँच ही मिलती हैं, या किसी अनेक मत के अनुसार एक कहीं पे इक्कीस मिल जाती हैं, पाँच जो है बहुत ज़्यादा प्रचलित है, ठीक है। बहुत पौराणिक है, वेद जो है अपौरुषेय है, इसमें से कुछ चीज़ें तो मिलती भी नहीं है, इसीलिए हम बोल रहे हैं कि इसमें से कई शाखाएँ खो चुकी हैं। नाम तो मिल जाता है परंतु शाखाएँ उपलब्ध नहीं मिलती, पाँच ही शाखाएँ उपलब्ध मिलती हैं ऋग्वेद की। यजुर्वेद में भी बहुत सारे हैं, ठीक है, 101 के लगभग में इसमें मिल जाते हैं। सामवेद है, सामवेद में भी बहुत कम ही मिलते हैं, ठीक। अथर्ववेद है, अथर्ववेद में भी बहुत कम मिलती हैं। यहाँ पे यजुर्वेद की बात करें तो मध्यांदिन है, कण्व है, तैत्तिरीय है, मैत्राणी है, कटकपिष्ठल, इसमें भी हालाँकि यजुर्वेद के दो भाग हैं, एक शुक्ल यजुर्वेद, एक कृष्ण यजुर्वेद। तो उनके भागों को यहाँ पे जो देखो, यहाँ पे जैसे वाजसनेयी संहिता, शतपथ हो गया, ब्राह्मण, ये सारे अलग अलग भागों के हैं, जहाँ पे यहाँ पे ये सामान सा परिचय मैं दे रहा हूँ। इन सभी के बारे में आपको आगे अच्छे ढंग से जब हम एक एक संहिताओं के बारे में, जैसे ऋग्वेद संहिता जब पढ़ेंगे पढ़ेंगे पूरा तो आपको समझ में आ जाएगा। यजुर्वेद संहिता जब हम पढ़ेंगे तो बस ये एक दिमाग में सेटअप बनाने के लिए, एक आ, क्या कहते हैं, स्ट्रक्चर बनाने के लिए कि हाँ ये कहीं देखा देखा सा लगता है, ये कहीं पढ़ा पढ़ा सा लगता है, ठीक है। तो यही चीज़ें तो आगे काम आएँगी। सामवेद की बात करें तो कैथमी, रामायणी, जैमिनी, ये तीन ही उपलब्ध होती हैं। स्तौद, जालद ये सब लुप्त हो चुकी हैं, ठीक है, ये सब नहीं मिलती हैं। अथर्ववेद संहिता की बात करें तो पिप्पलाद संहिता, सैनिक और मैद महाभाष्य है। इसमें तो मुझे लगता है पिप्पलाद या सैनिक ही ये दो थोड़ा बहुत मिलती हैं, ठीक है। ब्राह्मण की बात हम कर रहे थे, ब्राह्मण, ब्राह्मण में अभी हम लोगों ने पढ़ा था चारों वेद के, यहाँ पे सभी का एक साथ ही मैंने लिख दिया है कि आपको ध्यान रहे कि स्ट्रक्चर बना रहे कि हाँ अभी कुछ देर पहले ही हमने पढ़ाया। चार वेद कौन कौन से होते हैं? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। संहिताएँ कितनी होती हैं? चार होती हैं, ऋग्वेद संहिता, यजुर्वेद संहिता, अथर्ववेद संहिता, सामवेद संहिता। वैदिक वांग्मय को कितने भागों में बांटा गया है? चार भागों में। कौन कौन से? संहिता, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद। चारों के क्या समानता दिख रहे हो ना? चार चार ही है, कुछ नहीं है, वही चीज है, संहिता, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद, ठीक है। हाँ, जो संहिताएँ हैं वो चार होती हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। ब्राह्मण, ब्राह्मण जो होते हैं, ब्राह्मण किस चारों वेदों के ब्राह्मण होते हैं, ऋग्वेद के भी ब्राह्मण होते हैं, अथर्ववेद के ब्राह्मण होते हैं, सामवेद के भी, यजुर्वेद के ब्राह्मण होते हैं, ठीक है। आरण्यक भी चारों के होते हैं, ठीक है, किसी के मिलते हैं किसी के नहीं, ठीक है। तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना। तो ऐतरेय और तैत्तिरीय तो ऋग्वेद के आपने पढ़ा गया, ऐतरेय ब्राह्मण, सॉरी तैत्तिरीय नहीं, ऐतरेय और सांख्यायन जो होता है वो ऋग्वेद का है। शतपथ, मैत्राणी, तैत्तिरीय, कपिष्ठल, कठ, प्रौढ़, षड्विंश, साम विधान, आर्षीय, देवताध्याय, उपनिषद, वंश सहित उपनिषद, गोपथ ब्राह्मण, जैमिनी, ठीक है। ये सारे किसमें आ जाते हैं? ये ब्राह्मण है। ये सब आपको जब नाम लगे तो आपको पता चल जाना चाहिए ब्राह्मण कोई बात हो रही है, ठीक है। हम्म, आगे बढ़ते हैं। आरण्यक, ऐतरेय आरण्यक हो गया, सांख्यायन हो गया, बृहदारण्यक, तैत्तिरीय मैत्रायणी आरण्यक, तवलकार, छांदोग्य, ठीक है। इसके आगे हालांकि मैंने इसमें लिख दिया है कौन किसका, जैसे एतरे एतरे और सांख्यायन कहीं भी दिख जाए, दो ही है, ब्राह्मण आरण्यक उपनिषद तीनों ही है, ये ऋग्वेद में ही मिल जाते हैं, ठीक है। ये आपको ब्राह्मण में भी देखो देखने को मिल गए थे, यहाँ पे देखो ऊपर ऊपर ये ऐतरेय और सांख्यायन, आरण्यक में भी ऐतरेय और सांख्यायन मिल गए, उपनिषद में भी ऐतरेय सांख्यायन मिल गए, ठीक है। तो ये किसके हैं? ये ऋग्वेद के हैं। और बृहदारण्यक शुक्ल यजुर्वेद का है, तैत्तिरीय आरण्यक कृष्ण यजुर्वेद का है, मैत्रायणी कृष्ण यजुर्वेद का है, तवलकार साम सामवेद का, छांदोग्य जो है सामवेद का है, ठीक है। ये आगे हम लोग पढ़ेंगे, अभी सामान से परिचय देख लेते हैं। उपनिषद की बात करें तो ऐतरेय उपनिषद है जो ऋग्वेद का है, कठोपनिषद जो है कृष्ण यजुर्वेद का है, बृहदारण्यक जो है शुक्ल यजुर्वेद का है, ईशावास्य उपनिषद शुक्ल यजुर्वेद का है, प्रश्नोपनिषद अथर्ववेद का। देखो कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें मतलब बार बार पढ़ने से चीज़ें याद हो जाती हैं, ये स्लाइड उन लोगों के लिए है, ठीक है। यहाँ पे हम किसी एक पर्टिकुलर चीज़ को देख के नहीं बनाए हैं, सभी लोगों को। देखो कुछ लोग ऐसे होते हैं कि कुछ लोग नोट्स बना के पढ़ते हैं, ठीक है, या कुछ लोग वीडियो देख के एक बार देख लेंगे फिर दोबारा रोक रोक के नोट्स बनाते हैं। इससे क्या होता है कि पूरा पक्का हो जाता है, ठीक है। वो सबकी अलग अलग धारणा होती है पढ़ने की। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बुक पढ़ेंगे, ठीक है, वहाँ से थोड़ी थोड़ी चीज़ें लेंगे, फिर यहाँ आएंगे वीडियो देखेंगे, ठीक है, फिर उसके बाद नोट्स बनाएंगे अपने अनुसार, ठीक है, ये भी अच्छी चीज़ है। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो चीज़ें बार बार देख देख के या पढ़ पढ़ के रट रट लेते हैं, उनके लिए ये चीज़ है कि डायरेक्ट यहाँ लिखा हुआ है कौन किसका है वो पढ़ लिए। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो समझ के पढ़ते हैं, तो जो लोग समझ के पढ़ रहे होंगे ये अभी स्ट्रक्चर बन जाएगा, आगे जब हम पूरे थ्योरी अच्छे ढंग से पढ़ेंगे तो सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, जो कि मैं बार बार बोल ही रहा हूँ, ठीक है। तो घबराने की बात नहीं है, सबको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। ईशावास्य उपनिषद शुक्ल यजुर्वेद का, ईशावास्य उपनिषद फर्स्ट सेमेस्टर में आपने पढ़ा होगा, ठीक है। प्रश्नोपनिषद है अथर्ववेद का, मुंडक उपनिषद है, मुंडक उपनिषद है अथर्ववेद का, मांडुक्य उपनिषद अथर्ववेद का है, कठोपनिषद कृष्ण यजुर्वेद का है, तैत्तिरीय उपनिषद कृष्ण यजुर्वेद का है, श्वेताश्वतर कृष्ण यजुर्वेद का है, केनोपनिषद सामवेद का है, छांदोग्य उपनिषद का है सामवेद का है, ठीक है। वेदांग, वेदांग जो मैं बोला था, वेदांग से ने रिकॉर्ड तोड़ दिया था, चार या पांच क्वेश्चन मुझे लगता है वेदांग, हाँ वेदांग के चार पांच क्वेश्चन 2020 में तो लगातार आ गए थे मुझे लगता है, हाँ चार क्वेश्चन पांच, उसका जो वेदांग का वो था सर्गश्च प्रतिसर्गश्च वंशो मनंतराणि च वसानुचरितम पुराण पंच लक्षणम, पुराण के जो लक्षण थे मुझे लगता है ना, हाँ पुराण के लक्षण, नहीं नहीं वो तो पुराण हो गया, सॉरी सॉरी। वेदांग जो है ये शिक्षा कल्प व्याकरण ज्योतिष आचार इसमें पूछे गए थे, हाँ सॉरी वो मैं उसका बता दिया था, चार पांच क्वेश्चन वो लौकिक वाले जो आए थे एक साथ ही आ गए, तो कोई किसी ने भी नहीं सोचा था। पांच का उसमें से पाँच और बीस, बीस पच्चीस नंबर तो वहीं से फिक्स हो गए थे जिन्होंने किया होगा उसमें, क्योंकि वेदांग का ही पूरा लक्षण ही दे दिया था उसमें एक तरफ से। यहाँ पे आपको हाँ ये चीज़ देख लेना, यहाँ से इसको देख लेना, एक मिनट, नहीं नहीं, ठीक है, यहीं से स्लाइड में से बता देते हैं, ठीक है। शिक्षा की बात करते हैं, वेदांग छह होते हैं, छड़ वेदांग आपने सुना होगा, ठीक है। शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद, ज्योतिष, ठीक है। जो वेदों की अविकल रक्षा करने के लिए बनाए गए हैं वो क्या होता है, वेदांग होता है। इसमें भी वेद के ही चीज़ें होती हैं, इसमें फालतू की चीज़ें नहीं होती। वेद को ही अच्छे ढंग से पढ़ने के लिए, उसकी व्याख्या करने के लिए, अच्छे ढंग से समझाने के लिए, उसकी रक्षा करने के लिए, पुराणिक चीज़ें, ठीक है, उसको क्या हुआ, वेदांग बनाया गया, ठीक है। कि हम वेदों की नष्ट ना हो, वो कैसे नष्ट नहीं होगा, उसके लिए तो व्याकरण व्याकरण का निर्माण करना पड़ेगा भाई, शिक्षा को जानना पड़ेगा, कल्प को जानना पड़ेगा, निरुक्त क्या है, छंद को निर्धारित करना पड़ेगा, ज्योतिष को समझना पड़ेगा, ठीक है। तो शिक्षा में पाणिनि शिक्षा, याज्ञवल्क्य शिक्षा, बहुत सारी शिक्षाएँ होती हैं, मांडुकी है, वशिष्ठ है, भरद्वाज है, नारदी है, मध्यांदिन है, सैनक है, वात्स्यायनी संहिता है, ठीक है। हालांकि इसमें जो शिक्षा में ये सारे बताए, इसमें ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद चारों के ही सेम, ठीक है। यहाँ नीचे भी लिखा हुआ है अथर्ववेद, पुष्प सूत्र, तैत्तिरीय, ठीक है, ये भी शिक्षा में आ जाते हैं। कल्प की बात करें तो कल्प चार होते हैं, स्रोत सूत्र, गृह सूत्र, धर्म सूत्र, सुलभ सूत्र। ये भी ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद सभी के कल्प सूत्र होते हैं, स्रोत सूत्र, गृह सूत्र, धर्म सूत्र, सुलभ सूत्र, ठीक है, चारों के होते हैं, किसी के मिलते हैं किसी के नहीं, ठीक है, किसके मिलते हैं किसके नहीं, किसके हैं किसके नहीं हैं, वो आगे आपको पता चल जाएगा। व्याकरण की बात करें तो व्याकरण तो आप सबसे पहले इंद्र है, इंद्र के व्याकरण है, चंद्र है, ये सारे पाणिनि है, अमर है, जैनेन्द्र, बहुत सारे व्याकरण भी, व्याकरण भी बहुत सारे हुए हैं। पाणिनि का ही फेमस है क्योंकि उन्होंने बहुत सारे अच्छे ढंग से इसको किया है, ठीक है। पाणिनि ने शायद खुद आठ दस व्याकरणों का नाम उसमें दिया गया है, आप पढ़ेंगे तो। निरुक्त की बात करें तो निघट्टू का एक छोटा सा अंश है कह सकते हैं, उसमें निघट्टू की व्याख्या की गई है निरुक्त में, ठीक है। निघट्टू जो है वो वैदिक कोश, शब्द कोश है, ठीक है। उसमें वेद जो के शब्द जो है उनकी उसमें क्या बताया गया है, शब्द कोश, शब्द रखे गए हैं अच्छे अच्छे, उन शब्दों की व्याख्या नहीं, हाँ, निरुक्त में की गई है, ठीक है। इसके आचार्य पूछ लिया गया था, आचार्य कौन है, यास्क हैं। छंद सूत्र किसने लिखा हुआ, आचार्य पिंगल ने लिखा हुआ है। ये देखो, ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, यहाँ पे टिक लगा लीजिएगा। जैसे निरुक्त का ये पूरा लिख लीजिएगा, ये भी लिख लीजिए, लिखना तो सब है, ये आपको याद रखना है कि जैसे हाँ, इसके आचार्य कौन कौन से, ये पिंगल वाला पूछ लिया था, ठीक है, आचार्य यास्क ने लिखा हुआ है निरुक्त, ये भी कभी कभी पूछ लेता था, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना, ठीक है। हालांकि हो गया है आज का सामान्य जो परिचय है यहीं तक था। नेक्स्ट क्लास में हम लोग चालू करेंगे कौन कौन से, नेक्स्ट क्लास में हम लोग चालू करेंगे संहिता, संहिता चारों संहिता जो है, ऋग्वेद संहिता, यजुर्वेद संहिता, सामवेद संहिता, ठीक है, ये चालू करेंगे। ऋग्वेद संहिता, यजुर्वेद संहिता, सामवेद संहिता, अथर्ववेद, एक एक करके पढ़ाएंगे। अब दो वीडियो आएगी ऋग्वेद संहिता पे, दो वीडियो आएगी यजुर्वेद संहिता पे, दो वीडियो हम बनाएंगे सामवेद पे, दो अथर्ववेद पे, ठीक है। डिटेल में एक भी चीज़ें छूटने नहीं दूंगा, वादा करते हैं आपसे, ठीक है। जो हमने पढ़ा है अच्छे ढंग से आपको समझाएंगे, कुछ भी डाउट होता है कभी भी पूछ सकते हैं। आशा करता हूँ कि ये सारी चीज़ें आपको पसंद आई होंगी। चैनल पे हमारे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। वहाँ पर भी आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।